नमस्कार, स्वागत है आपका the panchayat में। मेरा नाम है विशाल। बोचहां उपचुनाव का आज मतदान का दिन है। आज देखिए, आज 12 अप्रैल है। आज सुबह सात बजे से ही लगातार मतदान केंद्रों पर महिला हो या बुजुर्ग हो या जवान हो, जिसको वोटर लिस्ट में नाम है, वो मतदान करने के लिए आ रहे हैं। आज जनता का दिन है, लोकतंत्र का पर्व है बोचहां विधानसभा लोगों के लिए। ऐसे में देखा अभी हम मौजूद हैं पुनास चतुरी, जो कि मुशहरी प्रखंड का ये panchayat है, जहाँ पर देखिए सामुदायिक विकास भवन में ये मतदान केंद्र बनाया गया है, जहां पर शांतिपूर्ण तरीके से मतदान चल रहा है। बारी बारी से महिलाएं आ रही हैं, लाइन में लग करके वोटिंग कर रही हैं और महिला हो पुरुष हो, देखिए उनमें किस तरीके से जागरूकता है, लोग बारी बारी से आ रहे हैं और वोटिंग कर रहे हैं। ऐसे में आपको बता दें कि पूरा सुरक्षा व्यवस्था जो है वो चाक चौबंद की गई है। बीते दिनों चुनाव आयोग के द्वारा अधिकारियों के साथ बैठक की गई थी, जिसमें कि तमाम वरीय जो अधिकारी हैं, जिला प्रशासन से लेकर के हो बिहार पुलिस के तमाम जो वरीय अधिकारी हैं वो मौजूद थे। और साथ ही साथ आपको बता दें कि तमाम जो वोटर्स हैं वो बारी बारी से आ रहे हैं और इस उपचुनाव में तेरह प्रत्याशियों की किस्मत आजमाया जाएगा। किस्मत का जो भाग्य है वो ईवीएम में बंद होगा, जिसमें कि तीन महिलाएं हैं। और साथ ही साथ बता दें कि इसका परिणाम 16 अप्रैल को सामने आएगा। और वोटिंग के लिए आज सुबह साढ़े छः बजे से ही मतदाता बूथ पर पहुंचने लगे थे। ऐसे में देखिए तमाम जो मतदाता हैं उनका कहना था कि सबसे पहले मैं वोट करूंगा, उसके बाद फिर नाश्ता करूंगा, उसके बाद जलपान होगा। आपको बता दें कि लगातार अभी जो हमने बात की है यहाँ के लोगों से, अभी जो हमने बात की अधिकारियों से, उन्होंने उनका कहना है कि अभी तक तीस परसेंट वोटिंग हो गई है और वोटिंग लगातार चल रही है, जो कि शांतिपूर्ण प्रक्रिया से हो रहा है, जो कि तस्वीरों में आप देख सकते हैं। महिलाएं हैं वो लगातार जो कि चुनाव आयोग के द्वारा उनको गठित किया गया है, वो भी लगातार महिलाओं को मदद कर रही हैं और वोटर जो भी आ रहे हैं उनको बारी बारी से पर्ची में नाम देख करके उनको अंदर भेजा जा रहा है। सुरक्षा व्यवस्था के लिहाज से पूरा चाक चौबंद है और साथ ही साथ मतदान केंद्रों मतदाता में काफ़ी उत्साह भी देखने को मिल रहा है। महिलाएं भी इसमें पीछे नहीं रह रही हैं। जो जितने पुरुष हैं साथ ही साथ महिलाएं भी हैं, वो भी लाइन में लग करके आ रहे। कहीं ना कहीं देखिए अपने विधानसभा में परिवर्तन को लेकर के महिलाएं भी किस तरीके से जागरूक है, अपने वोट के अधिकार को लेकर के महिलाएं किस तरीके से जागरूक है, वो आपको तस्वीर के माध्यम से देखने को मिल जाएगा। और साथ ही साथ मतदान के दौरान गड़बड़ी नहीं हो, इसके लिए सुरक्षा के चाक चौबंद कर बूथ और आसपास के चप्पे चप्पे पर सुरक्षाकर्मी तैनात किए गए हैं। बोचहां विधानसभा क्षेत्र में कुल 350 मतदान केंद्र बनाए गए हैं। शांतिपूर्ण और निष्पक्ष चुनाव कराने के लिए जिला प्रशासन और पुलिस प्रतिबद्ध है। सुरक्षा के लिए सीएपीएफ की 15 कंपनी और बीसैप की तीन कंपनियों की तैनाती की गई है। इसके अलावा जिला पुलिस और होमगार्ड के जवान भी हैं। चप्पे चप्पे पर कड़ी सुरक्षा व्यवस्था की गई। क्षेत्र में दो लाख नब्बे हज़ार सात सौ चौदह मतदाता हैं और साथ ही साथ इसके अलावा अन्य चार मतदाता भी हैं जो कि तेरह उम्मीदवारों की किस्मत का फैसला आज हो जाएगा, ईवीएम में बंद हो जाएगा और इसका जो परिणाम है सोलह अप्रैल को आना है। ऐसे में देखिए, वैसे तो कुल उम्मीदवार तेरह उम्मीदवार चुनाव में खड़े हैं, लेकिन मुख्य रूप से जो लड़ाई है तीन उम्मीदवारों के बीच तय मानी जा रही है। एनडीए के बेबी कुमारी, राजद के अमर पासवान और वीआईपी के डॉक्टर, वीआईपी से डॉक्टर गीता कुमारी, इन्हीं तीनों के बीच मुख्य रूप से लड़ाई देखने को मिल रही है। चुनाव में त्रिकोणीय ही है। Bochahan की जनता और राजनीतिक विशेषज्ञ इन्हीं तीनों में से किसी एक को विजेता घोषित कर चुके हैं। ऐसे में तमाम जो पार्टियां हैं वो अपने अपने जो है तैयारी बीते दिनों कर ली गई थी। अब देखिए शांतिपूर्ण मतदान हो रहा है। हमारे साथ कुछ महिलाएं हैं, उनसे भी बात कर लें। तो क्या नाम हुआ आपका?
संगीता कुमारी।
यहीं रहती हैं।
जी।
ये बताइए कि किन मुद्दों को लेकर के आप वोट करने के लिए आई हैं, क्या क्या मुद्दे हैं आपके जिसको लेकर के वोट करने आई हैं?
baby kumari.
नहीं, मुद्दा क्या है? विकास के मुद्दा है, फिर आपके क्षेत्र में क्या क्या नहीं बना है? सड़क बन गया है,
जी बना हुआ।
बिजली घर में आती है, पानी आता है, आ, गैस सिलेंडर मिला है?
जी। जी। सरकारी वाला नहीं मिला है प्राइवेट से किने प्राइवेट से किने हुए हैं।
सरकारी वाला नहीं मिला है, प्राइवेट से खरीदे हैं।
जी।
एक और महिलाओं से बात कर लें। क्या नाम हुआ आपका?
ममता देवी।
ये बताइए कि आपके आपके पास किन किन मुद्दे हैं जिस जिस मुद्दे को लेकर के आप वोट करने आई हैं?
बोलिए।
चलिए कोई नहीं। तमाम जो तस्वीरें हैं वो देखिए, लगातार महिलाएं हैं वो वोट करने के लिए आ रही हैं। पुरुषों से ज़्यादा संख्या में देखिए महिलाएं ही जागरूकता देखने को मिल रहा है। पुरुष तो अभी लगभग देखिए दोपहर का समय है, ऐसे में पुरुष अभी कम देखने को मिल रहा है। ये पुनास चतुरी का जो panchayat है, ऐसे में महिलाएं लगातार जागरूक कर रही हैं लोगों को भी। बहरहाल इस खबर में इतना ही, और भी जगह जगह जा कर के अपडेट देंगे आपको क्या कुछ हो रहा है विधानसभा के उपचुनाव में, कहाँ कुछ शांतिपूर्ण मतदान पूरे इलाके में हो रहा है, हम देखने की कोशिश कर रहे हैं क्या कुछ हो रहा है। ऐसे ताज़ा अपडेट के लिए बने रहें the panchayat के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
The panchayat को सब्सक्राइब कीजिए और स्वतंत्र पत्रकारिता को आगे बढ़ाइए।